Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। Dhaakad Khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. फिर से एक मनहूस खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं। समझ गए होंगे आप मनहूस खबर के मायने, जो भीड़ तंत्र अंजाम देता है, पहले मारता है फिर जय श्री राम के नारे लगाता है। उस खबर के बारे में आपको बताने से पहले छोटी सी अपील आपसे करना चाहता हूं। अगर आप लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप लोग FECEBOOK पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर सकते हैं। चाहें तो प्ले स्टोर पर जाकर आप लोग हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। चलते हैं खबर की तरफ। खबर आ रही है साहब आसाम से, या यूं कहें असम से। ये खबर हमारे पास आ रही है। असम के बारे में आप लोग जानते हैं कि पिछले काफ़ी समय से यहाँ पर एनआरसी को लेकर एक मुद्दा बनाया जा रहा है। झगड़ा असल में भाषा का है। भाषा के झगड़े को हिंदू मुस्लिम का रंग दिया जा रहा है। जो आसाम के लोग हैं वो नहीं चाहते बंगाली बोलने वाले लोग उनके बीच रहें, उनकी संस्कृति को डिस्टर्ब करें। जिस तरीके से कश्मीर के लोग नहीं चाहते कि धारा 370 ख़त्म हो और बाहर के लोग आके यहाँ बस जाएं और उनका कल्चर, उनकी तहजीब और उनकी ज़बान ख़त्म हो जाए। या यूँ कह सकते हैं कि पूरा पंजाब जिस वक्त एक हुआ करता था, पंजाब के अंदर हुकूमत हुआ करती थी, तो सबसे पहले आवाज़ उठी हिमाचल प्रदेश के अंदर। भाषा के आधार पर उन लोगों ने कहा कि हम पंजाब के साथ नहीं रह सकते हैं क्योंकि पंजाब का कल्चर अलग है, भाषा अलग है, हमारा कल्चर अलग है, हमारी भाषा अलग है, इसलिए हमारा प्रदेश अलग बनाया जाए, तो हिमाचल प्रदेश बन गया। उसके बाद दूसरा एक आंदोलन शुरू हुआ जो हरियाणा के लोगों ने शुरू किया, जो आज हरियाणा है उसकी बात कर रहा हूं। उन्होंने कहा पंजाब का कल्चर अलग है, वहाँ की भाषा अलग है, हमारा कल्चर अलग है, हमारी भाषा अलग है, वहाँ की जो सरकार है वो हमारे मुद्दों को सही से समझ नहीं पाती है, हमें वो प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है, इसलिए हरियाणा को अलग कर दिया जाए। तो झगड़ा असल में भाषा का है। पूरी दुनिया में आप देखिए दो चीज़ें आपको मिलेंगी, एक रंग, दूसरी भाषा। इसके अलावा कोई झगड़ा नहीं है। झगड़े दूसरे रूप में बनाए जाते हैं जो यहाँ आज की सरकार बैठी है वो बना रही है। जैसे आप यूरोप में चलिए, जहाँ पे फ्रेंच बोल रहे हैं वहाँ पर आपको फ्रांस मिलेगा, जहाँ पे जर्मन बोल रहे हैं वहाँ पे आपको जर्मनी मिलेगा। मज़हब के आधार पे कौन सा मुल्क मिलेगा जी कि ये इस मुल्क का मज़हब, ये इस मज़हब का मुल्क, ये इस मज़हब का मुल्क नहीं है ना, ऐसा नहीं है। ज़बान के आधार पर जैसे आप देखिए कि पाकिस्तान बना जिस वक्त, तो पाकिस्तान से बांग्लादेश क्यों अलग हुआ? क्योंकि बांग्लादेश के लोगों की ज़बान अलग थी, उनका कल्चर अलग था, रहन सहन अलग था, रंग रूप अलग था। इसके आधार पे वो पाकिस्तान के साथ नहीं रहे। उन्होंने कहा हमें अपनी ज़बान, अपना कल्चर, अपनी तहजीब चाहिए। तो मुद्दा असल में असम के अंदर वो है, वो है ज़बान का और कल्चर का। लेकिन उस पूरे मुद्दे को भारतीय जनता पार्टी ने हिंदू मुस्लिम का रंग दे दिया। उसके असर भी यहाँ दिख रहे हैं। ताज़ा मामला आ रहा है बारपेटा ज़िले से। मेडिकल स्टोर पर कुछ गुंडे पहुंचते हैं, मेडिकल स्टोर संचालक से कुछ कहा सुनी होती है। जो सेल्समैन है असल में उससे कहा सुनी होती है और कहा सुनी के बाद वो उसको पीटने लग जाते हैं। पीटते पीटते कहते हैं बोल जय श्री राम। तभी पास की चाय की दुकान पर काम करने वाले दो लड़के वहां आ जाते हैं, वो उसे बचाने की कोशिश करते हैं मेडिकल स्टोर के सेल्समैन को, लेकिन ये गुंडे जो हैं ये उसको भी, उन दोनों को भी पीटना शुरू करते हैं, उनसे भी जय श्री राम के नारे लगवाते हैं। बारपेटा ज़िले के फ़खरुद्दीन अली अहमद मेडिकल कॉलेज के पास मौजूद जो गांव है, ज्योति गांव उसका नाम बताया जाता है, उस गांव में मेडिकल स्टोर पर इस वारदात को अंजाम दिया गया। और देखिए किस दिन इस वारदात को अंजाम दिया है उसको भी थोड़ा ध्यान से देखिए। जुमे का दिन, हिंदी में समझ लीजिए शुक्रवार का दिन, या इंग्लिश में कहें फ्राइडे का दिन। फ्राइडे की सुबह जब लोग नमाज के लिए हज़ारों की तादाद में इकट्ठे होते हैं, आप जानते ही हैं जुमे की नमाज में पूरे हफ्ते के अंदर मुसलमान हज़ारों लाखों की तादाद में इकट्ठा होते हैं, नमाज को अदा करते हैं। उससे पहले इस तरीके की वारदात को अंजाम दिया जाना, क्या कहता है आप लोग क्या सोच रहे हैं, किस और वो इशारा कर रही हैं चीज़ें, क्या वो करना चाहते हैं। वारदात को अंजाम देने के बाद बदमाश फरार हो जाते हैं। पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर ली है, मोटरसाइकिल कब्जे में ले ली है, लेकिन कोई भी बदमाश अभी तक पुलिस की गिरफ्त में नहीं आ पाया है। क्या ये कोई पहला मामला है जो आसाम में इस तरीके का हो रहा है? नहीं साहब, ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले ऑटो रिक्शा में बैठकर जा रहे स्कूल के तीन लड़कों को रोक लिया जाता है, मारा पीटा जाता है और उनसे जय श्री राम के नारे लगवाए जाते हैं। उससे पहले अगर आप देखेंगे तो इसी आसाम के अंदर एक बुजुर्ग हैं, उनको मारा पीटा जाता है, कीचड़ में लिटा लिटा के उनको बुरी तरीके से मारा पीटा जाता है और उनके मुंह में सुअर का जो गोश्त है वो ठूसने की कोशिश की जाती है, ठूस दिया जाता है। तमाम मीडिया में खबरें आती हैं। पूरे देश की क्या स्थिति बन रही है अभी देखिए, तेईस मई को नतीजे आए हैं, नरेंद्र मोदी सरकार की दोबारा वापसी हुई है और आज जब मैं खबर आपके सामने रख रहा हूं तो सात जुलाई हुआ है, यानी कि सरकार बने हुए ज़्यादा दिन नहीं हुआ, लगभग लगभग पैंतीस और चालीस पैंतालीस दिन का वक्त गुजरा है। और इसके दौरान हालतें क्या हो चुकी हैं वो थोड़ा सा देख लीजिए। झारखंड में तबरेज़ अंसारी को अट्ठारह घंटे तक बांध के मारा जाता है, जय श्री राम जय हनुमान के नारे लगवाए जाते हैं, मौत के घाट उतार दिया जाता है। इसी तरीके से वेस्ट बंगाल के अंदर सनाउल्लाह शेख की भी हत्या कर दी जाती है। इन दोनों की हत्या के अंदर सबसे कॉमन बात जो है वो ये कि पहले चोरी का इल्ज़ाम लगाया जाता है, फिर मारा जाता है, जय श्री राम के नारे लगाए जाते हैं और हत्या कर दी जाती है। पूरी तस्वीर क्या कहती है वो हम आप सोचिए, लेकिन हम ये सिलसिला जारी रखेंगे जब तक ऐसी मनहूस खबर आती रहेंगी, आपके सामने लाने की कोशिश करते रहेंगे। लेकिन समाज का एक दूसरा आईना और है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, लेकिन संसाधन की कमी है। मैं जाना चाहता हूं हिंदू समाज के बीच में, मैं जाना चाहता हूं उन माताओं बहनों के बीच में जिनके बच्चे, उन महिलाओं के बीच में जिनका पति घर से निकला है, क्या वो सोचती हैं कि उनका पति हत्यारा बन के लौटेगा शाम को? क्या जिसका परिवार मरता है वही दुख झेलता है, जिस पर इल्ज़ाम लगते हैं हत्या के, क्या वो दुख नहीं झेलते? राजनीति करने वाले लोग राजनीति कर रहे हैं, सत्ता कर रहे हैं, लेकिन आम आदमी के दिमाग में जो उन्होंने जहर भर दिया है, क्या उसे निकालने की जिम्मेदारी महिलाओं को नहीं उठानी चाहिए? अगर महिलाएं आज संभल लें और होश में आ जाएं और थोड़ा होशमंदी से काम लें तो क्या तस्वीर नहीं बदलेगी? तो ज़रूरत क्या है कि महिलाओं के बीच में काम करने की ज़रूरत है। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने होऊंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।